Hello everybody, welcome to UGC NET Adda247. कैसे करें 100 PERCENTILE score in ugc net? कौन से हैं वो IMPORTANT TOPICS जिनको अगर आप पढ़ लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं बढ़िया से, तो आपको गारंटीड 100 PERCENTILE मिल जाएगा अपनी ugc net के पेपर में। आइए जानते हैं, इसको डिकोड करते हैं। आइए मेरे साथ इस सेशन को आगे बढ़ाते हैं। चलिए, तो सबसे पहले आपको पता ही होगा, मतलब ये तो मैं आपको बहुत ही बेसिक सी चीज़ बता रही हूँ जो आप सभी को पता होगा। आपको पता है ugc net में पेपर 1 और पेपर 2 दो होते हैं, ठीक है। पेपर 1 में आपके 50 क्वेश्चंस आते हैं और मार्क्स आपके 100 होते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, ठीक है। उसके बाद पेपर 2 में आपके 100 क्वेश्चंस आते हैं और 200 मार्क्स का पेपर होता है, यानी कि टोटल आपके जो है वो 300 मार्क्स मिलाकर के बन जाते हैं पेपर 1 और पेपर 2 के। अभी इससे पहले क्या होता था कि आपका जो पेपर 1 होता था वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग क्राइटेरिया का होता था, कि मतलब अगर आपने एक certain set of marks score कर लिए हैं पेपर 1 में तो आपका पेपर 2 इवैल्यूएट होने के लिए एलिजिबल हो जाता था। और अगर आपने पेपर 1 में एप्टीट्यूड वाला जो पेपर है उसमें अगर आपने स्कोर नहीं किया है तो आपका पेपर 2 भी इवैल्यूएट नहीं होता था। नाउ द ट्रेंड इज कि आपको पेपर 1 और पेपर 2 दोनों के क्यूमुलेटिव मार्क्स मिलते हैं। दैट मीन्स आपका जो पेपर 1 का जितना भी नंबर होता है और पेपर 2 का जितना भी नंबर होता है वो एड अप होता है। Now what most of the students fail to understand is that paper 1 is equally important as paper 2 is. लेकिन हम क्या करते हैं एज स्टूडेंट्स, ये चीज़ मिस कर देते हैं या फिर इन चीज़ में हम ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, बिकॉज कहीं ना कहीं हमें ये लगता है कि let's focus on our main subject जो हमारा पेपर 2 है and let's neglect that paper 1 because यार ठीक है 2 महीने में करके हो जाएगा। Now there are many students जिनसे मैंने बात की है और जिन्हें मैं जानती हूँ पर्सनली, जो मुझसे ही पढ़े हुए हैं, उनका पेपर 2 वीक है and they manage to qualify UGC NET because of paper 1, क्योंकि पेपर 2 इतना डाइवर्स है, इनफैक्ट पेपर 1 भी बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, इसीलिए हम कुछ, अ, सजेस्टिव टॉपिक्स पढ़ते हैं जहाँ से आपको पता है कि श्योर शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, तो यहाँ से मार्क्स मिस करना बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। तो हम कुछ वैसे ही टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, बट मैं यहाँ पर जनरल पेपर की बात करूँगी ऑब्वियसली, बिकॉज पेपर 2 आपके लिए वैरी कर सकता है। वो I, I won't say anything about that because that's not my domain of expert. लेकिन सिंस मैं आपको पेपर 1 पढ़ाती हूँ तो मैं यहाँ पर कुछ IMPORTANT TOPICS आपके साथ में डिस्कस कर सकती हूँ जो पेपर 1 में इंपॉर्टेंट हैं, जो आपका क्यूमुलेटिवली एड ऑन करेंगे पेपर 2 के साथ 100 PERCENTILE स्कोर, अ, आपके लिए ले आने में। चलिए इसको डिकोड करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, आपको पता है पेपर 1 में 10 यूनिट हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड की क्या इंपॉर्टेंट यूनिट है या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, पहले उसको देख लेते हैं। अगर हम टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट और ऐसा टॉपिक जो आई थिंक हर शिफ्ट में, हर एग्जामिनेशन में आता है, दैट इज ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। जी हाँ, ये इतना ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब कहीं ना कहीं से ब्लूम्स टैक्सोनॉमी आपको देखने को मिल ही जाएगा। You can not skip this topic अगर आपको 100 PERCENTILE चाहिए तो। सो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी पढ़ ली आपने, उसके बाद levels of teaching very important, memory level, understanding level and आपका reflective level, autonomous development level as well. First, second, third important topic जिससे अभी मैंने देखना शुरू किया है कि काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं आपके दिसंबर वाले एग्जामिनेशन में, that is learner centred and teacher centred methods. अब ऐसा नहीं है कि आपने बस ये पढ़ लिया कि लर्नर सेंटर्ड में ये होता है कि लर्नर जो है वो एक्टिव होता है, टीचर जो है वो पैसिव होता है, और टीचर सेंट्रिक में आपने पढ़ लिया कि जो है लर्नर पैसिव होता है और टीचर एक्टिव होता है। ना ना, ये बस इतने से बात नहीं बनेगी। अब अब आपको ये भी पढ़ना पड़ेगा कि लेक्चर किस में आता है, lecture method, team teaching method किस में आता है, कोऑपरेटिव लर्निंग किस में आता है, ग्रुप डिस्कशन किस में आता है, रोल प्लेइंग, सिमुलेशन किसका पार्ट है, आफ्टर that, um, उसके बाद ब्रेनस्टॉर्मिंग किस चीज़ का पार्ट है, साइबरनेटिक्स किसको कहते हैं, ह्यूरिस्टिक मेथड क्या है, क्योंकि इससे इंडिविजुअल क्वेश्चंस भी बनते हैं। जी हाँ, फ्लिप्ड क्लासरूम क्या है, इन सबसे इंडिविजुअल क्वेश्चंस बनते हैं। ब्रेनस्टॉर्मिंग आपका लर्नर सेंट्रिक मेथड है, उससे अलग से भी क्वेश्चन आएगा कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा आइडियाज़ जनरेट होते हैं वो कौन सा मेथड है। तो आपको इन सारे जो इसके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं, जो आपके सारे मेथड्स हैं जो अभी मैंने बताए, उनको भी पढ़ना पड़ेगा अगर आपको अच्छे नंबरों से 100 PERCENTILE से पास होना है तो। एक और इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो कि आपका मोस्ट रिपीटेड टॉपिक भी आप कह सकते हो, that is evaluation, formative, criteria reference, norm reference, um, summative, diagnostic, placement, right, ये सारे इवैल्यूएशन। एंड आई थिंक इसको मुझे टॉप पे रखना चाहिए था, बट इसको मैं ये कहूँगी last but definitely not least is your Swayam and Swayam Prabha. Oh God, इतने क्वेश्चंस, इतने क्वेश्चंस, क्या बताऊं कितने क्वेश्चंस। अब तो स्वयं प्रभा के चैनल्स पर भी क्वेश्चंस आने लगे हैं। आपको पता है 34 DTH चैनल्स हैं स्वयं, स्वयं प्रभा में। इन चैनल से स्पेसिफिक क्वेश्चन आ गया है कि चैनल नंबर 1 कहाँ पे है, चैनल नंबर 2 किसका है, चैनल नंबर 3 कैसे है, इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। सो आपका स्वयं और Swayam Prabha definitely last but not least, I should have put it on the first position, but या कोई बात नहीं। तो ये आपके टीचिंग एप्टीट्यूड में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते हैं। आफ्टर दैट ओके लेट्स, um, हाँ, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, बाद में हम एक बार रिवाइज भी कर लेंगे इसको जो मैंने बताया है। फिर बात करते हैं रिसर्च एप्टीट्यूड की, सेकेंड यूनिट।
यूनिट वाइज हम पढ़ रहे हैं। रिसर्च एप्टीट्यूड की अगर हम बात करें तो एक टॉपिक जो मैं नंबर वन पे रखना चाहती हूँ दैट इज सैम्पलिंग, और इसी के साथ hypothesis, very important. Second, types of research, डा ये तो ज़रूर आएगा। Descriptive research, fundamental research, applied research, action research, quantitative, qualitative, inductive, deductive, क्या है ये कॉन्सेप्ट क्लियरेंस। रिसर्च एप्टीट्यूड के लिए बता दूं, not just cramming things, not just कि आपको याद हो गई हैं चीज़ें, you have to understand the concept. अगर आपको रिसर्च में कॉन्सेप्ट क्लियरेंस नहीं है, आई एम सॉरी बट आप नहीं कर पाओगे रिसर्च के क्वेश्चंस। हिस्टोरिकल रिसर्च, इससे तो बार बार क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए मैंने इसको एक ब्रॉड सब, एक ब्रॉड हेडिंग में डाल दिया है, which is types of research, right. उसके बाद रिसर्च एथिक्स, ठीक है, और कुछ आपके ugc से रिलेटेड चीज़ें भी आ जाती हैं। मतलब ugc आप क्या कहोगे, मतलब जैसे गवर्नमेंट की इनिशिएटिव से रिलेटेड, जैसे कि शोध गंगा क्या है, शोध गंगोत्री क्या है, शोध चक्र क्या है, रिसर्च से के रिसर्च के अराउंड जो चीज़ें आपकी रिवॉल्व करती हैं, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपकी रिसर्च में इंपॉर्टेंट हो गई। नेक्स्ट <clears throat> बात करते हैं हम कम्युनिकेशन की, यूनिट नंबर थ्री। कम्युनिकेशन की अगर बात करें तो मैं टॉप पे रखना चाहती हूँ एक पर्टिकुलर टॉपिक को जिससे अब लगातार क्वेश्चन आने लगे हैं, which is mass media communication. Marshall McLuhan का नाम आपने सुना होगा, हॉट मीडिया कोल्ड मीडिया का भी नाम आपने सुना होगा, ठीक है। <clears throat> तो आपका मास मीडिया कम्युनिकेशन से काफ़ी क्वेश्चन आने लगे हैं। Second important is barriers of communication, of course. Semantic barrier हो गया आपका, ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर हो गया आपका, उसके बाद साइकोलॉजिकल हो गया, फिजियोलॉजिकल हो गया, फिजिकल नॉइज हो गया, एनवायरमेंटल बैरियर हो गए आपके, जितने भी आपके कम्युनिकेशन को लेकर के बैरियर्स होते हैं ना, डिनोटेशन, कॉनोटेशंस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कम्युनिकेशन में। Then third very important point is communication models. अभी जो 2022 में पेपर हुआ है, जो फरवरी और मार्च में हुआ है, वो उसके क्वेश्चंस मैं लगातार आप लोगों को करवा रही हूँ यूट्यूब पर भी, दोपहर में दो बजे। तो वहाँ पर लैसवेल मॉडल से कम्युनिकेशन आया, लैसवेल मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन से क्वेश्चन आया, शैनन और वीवर मॉडल से, मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन से क्वेश्चन आया। आपके पास लीनियर, ट्रांजैक्शनल और इंटरैक्शनल तीन तरह के मॉडल होते हैं, तो इनसे भी क्वेश्चन आता है। दैट इज़ वाई कम्युनिकेशन आप एक तरह से समझ लो स्कोरिंग भी है। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा ईजी पड़ता है, इसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो कंपेरेटिवली टीचिंग और रिसर्च एप्टीट्यूड से इजी हैं। आप इनको अगर थोड़ा बहुत निगलेक्ट भी करते हो तो भी अपनी नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के थ्रू भी इस इन क्वेश्चंस को आप टैकल कर सकते हो, कम्युनिकेशन के क्वेश्चंस को। हाँ, कुछ कुछ क्वेश्चंस आपके जो इंटरनेट बेस्ड, जो इंटरनेट कम्युनिकेशन बेस्ड, वही वही मतलब जो मास मीडिया वाला जो कम्युनिकेशन आने लगा है अब, वो थोड़ा सा टफर एंड पे पहुँच रहा है। बट मोर एंड ऑल मुझे लगता है कि कम्युनिकेशन आपको बहुत ईजी पड़ता है, अच्छे क्वेश्चंस आते हैं कम्युनिकेशन से और ईजी क्वेश्चंस आते हैं। आफ्टर दैट बात कर लेते हैं हम यूनिट नंबर फोर आपकी मैथमेटिकल एप्टीट्यूड पे बात कर लेते हैं। अब देखो, मैं दो यूनिट को एक साथ लेकर के चलूंगी, एक आपका मैथमेटिकल एप्टीट्यूड और दूसरा मान लो हम कह लेते हैं यूनिट फाइव आपका data interpretation for in for instance, ठीक है। अब बहुत सारे जो बच्चे हैं जो मेरे भी पेड क्लास में स्टूडेंट्स हैं, मैं अक्सर ये सुनती हूँ कि उनको जो प्रॉब्लम होती है वो होती है मैथ में। अब मैथ में प्रॉब्लम है तो जाहिर सी बात है डेटा इंटरप्रिटेशन में भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि कैलकुलेशन इतना टफ हो जाता है, राइट। कैलकुलेशन टफ हुआ, आपको न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने में प्रॉब्लम हो रही है, आपको <clears throat> चीज़ों को केटर करने में प्रॉब्लम हो रही है, आप नहीं समझ पा रहे हो उन सब चीज़ों को। तो इसका जो बेस्ट सोल्यूशन है, यानी कि मैथमेटिकल एप्टीट्यूड और डेटा इंटरप्रिटेशन एक तरह से एक दोनों से लिंक हैं आपस में। कैसे? मान लो अगर आप रोज़ डेली एक डीआई सॉल्व करते हो, ठीक है, आप डेली वन डीआई सॉल्व कर रहे हो फॉर एग्जाम्पल लेट्स से, अब आपने एक दिन सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड एक डीआई सॉल्व किया, नेक्स्ट डे आपने प्रॉफिट लॉस से रिलेटेड सॉल्व किया, अनदर डे आपने एवरेज के क्वेश्चंस उठाए, अनदर डे आपने परसेंटेज के क्वेश्चंस उठाए। आप ये बताओ, आप डीआई सॉल्व कर रहे हो लेकिन साथ ही साथ आपका मैथ वाला पोर्शन भी तो बन रहा है, है ना। तो एक तीर से दो निशाने, killing two birds with one stone, यहीं पर होगा आपका डेटा इंटरप्रिटेशन। अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हैं, राइट, डेली मतलब डेली आपने रख लिया है कि आप भले आपको ये टफ लगता है, मैंने हमेशा बोला है try to work on your weak points, don't like let it go. अरे ठीक है वीक पॉइंट है तो यार मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे फोबिया है, मैं नहीं कर सकती, डिसकैलकुलिया है मुझे, लर्निंग डिसऑर्डर, नहीं नहीं मुझसे नहीं हो पाएगा। No, let it be, it's okay, you practice it. वो रिफ्लेक्ट होगा, पता है कब? जब आप एक्चुअल में पेपर देने जाओगे। अभी आपको नहीं समझ आएगा, आपको ऐसा लगेगा कि यार हो तो नहीं रहा, सही कहाँ आ रहा है, लेकिन जब आप रियल में, रियल टाइम में बैठ के पेपर दे रहे होगे ना, तो आपको ये सारी जितना आपने प्रैक्टिस किया होगा ना, मतलब जब से आप पढ़ना शुरू कर रहे हो, आपको वो एग्जाम टाइम में रिफ्लेक्ट होगा, आपको लगेगा कि thank God, you will thank me also, don't thank me, मतलब थैंक योर सेल्फ कि अच्छा हुआ मैंने रोज डी आई प्रैक्टिस की, मेरा मैथ भी स्ट्रांग होता गया साथ ही साथ, ठीक है। आफ्टर दैट बात कर लेते हैं हम लॉजिकल रीजनिंग की।
तो हमारे NTA UGC NET में ना लॉजिकल रीजनिंग जो है ना वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमने मिसिंग नंबर्स लिख दिए और आप बताओ अल्फ़ाबेट मिस कर दिया वो बताओ क्या होगा, या फिर what will come in the next series. हमारा जो एनटीए का लॉजिकल रीजनिंग है वो थोड़ा सा थ्योरेटिकल बेस्ड भी आता है, जिसमें आपको square of opposition, A E I O भी पूछा जाता है, राइट, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उसके बाद फैलेसीज, कुछ मत पढ़ना भाई, फैलेसी ज़रूर पढ़ लेना please, this is my humble request. This will give you at least around six marks, I am telling you. तीन क्वेश्चंस तो फैलेसीज से आएंगे ही आएंगे, पैटर्न देख लो आप, फैलेसीज से बहुत क्वेश्चंस आते हैं। एक बार कोई ए आई ओ से क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन फैलेसीज तो आप बिना मिस किए आपको एनटीए देगा, और फैलेसीज में वही बच्चे जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत कर देते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं हम सेवेंथ हायर एजुकेशन की, ठीक है। हायर एजुकेशन में जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो मुझे लगता है कि आपको पढ़ लेना चाहिए वो है आपके डिजिटल इनिशिएटिव्स। हाँ, बहुत सारे टीचर्स आपको बोलेंगे कि नहीं नहीं कमीशन पढ़ो, कमीशन से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ये वो डिजिटल इनिशिएटिव्स तो आपको टफ, डिजिटल इनिशिएटिव्स बेटर है, कमीशन में हिस्ट्री है। आप कमीशन को ऊपर ऊपर से थोड़ा बहुत पढ़ लो, बहुत डेप्थ में आप जितना डेप्थ में जाओगे ना आपको उतने क्वेश्चंस टफ लगने लगेंगे, आपको पता ही नहीं। अब बताओ, आप मेरे को बताओ, यशपाल कमेटी में कितना कुछ बताया गया है, कोठारी कमीशन में कितना कुछ बताया है। इनफैक्ट अराउंड मुझे याद है, तो मैंने अपने पेड बैचेस में पढ़ाया भी हुआ है, जिसमें आपके अराउंड 25 टू 26 प्रिंसिपल्स हैं जो कोठारी कमीशन में हैं, ठीक है, रिकमेंडेशंस हैं, और वो सिर्फ रिकमेंडेशंस हैं। अब बहुत सारी बैक स्टोरी चलती है, बहुत सारे मतलब आपकी जो कमीशन है वो pre independence, post independence, year wise किस तरह से आ रहे हैं, आपको ट्रिक भी मिल जाएगी तो भी आप अब आपसे ना एनटीए ने वो ट्रिक वाली अब चीज़ें काम भी नहीं करी। बहुत सारे एजुकेटर्स ट्रिक्स बताते हैं कि आप ऐसे सीक्वेंस वाइज याद कर लो, अब उस सीक्वेंस का कोई मतलब नहीं पड़ रहा है क्योंकि पैटर्न चेंज हो गया है। मैं जहाँ तक देख रही हूँ कमीशन में, अब वो इस तरह से पूछ रहे हैं which of the following are true about Yashpal committee, अब which of the following is true about national knowledge commission, what is not true about Radhakrishnan commission, Radhakrishnan commission is also known as, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चंस। तो थोड़े से मतलब आप देखोगे आपका मतलब जो दिमाग है ना उसमें ये जाएगा भी नहीं, क्योंकि थोड़ा हिस्टोरिकल है, हिस्ट्री वाला है। अगर कोई हिस्ट्री वाला बच्चा जिसका हिस्ट्री पेपर टू है उसके लिए तो आसान पड़ेगा, जो जिसका पेपर टू एजुकेशन है उसके लिए भी आसान पड़ेगा। लेकिन जिन बच्चों का डाइवर्स है, जिन बच्चों का इंग्लिश है पेपर टू, हिंदी पेपर टू है, संस्कृत है, होम साइंस है, या फिर आप समझ लो एनवायरनमेंट साइंस है, तो उनके लिए टफ पड़ता है कमीशन की अगर बात करूँ तो वहाँ पर आपका डिजिटल इनिशिएटिव काम आ जाएगा, डिजी लॉकर काम आ जाएगा आपके लिए, यू ए वाई, जियान, उसके बाद अगर हम बात करें फॉसी, ये सब आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बन जाएंगे। राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा से क्वेश्चंस आते हैं, उसके बाद ऐसे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस, इम्प्रिंट से क्वेश्चन आते हैं। तो ये जितने भी डिजिटल इनिशिएटिव हैं उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा आप हायर एजुकेशन में, ठीक है।
सेकेंड इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है that is regulatory bodies. Regulatory bodies में आपका क्या हो गया, ugc आ गया, एआईसीटी आ गया, नैक आ गया, एनबीए आ गया, राइट। फिर आपका, अ, जितने भी रिसर्च काउंसिल हैं, जैसे आईसीएसएसआर है, आईसीएचआर है, ठीक है, अ, तो ये सारी चीज़ें आपने पढ़ ली। उसके बाद एनसीईआरटी के बारे में जितने भी आपकी ऑर्गेनाइजेशनल, ऑर्गेनाइजेशनल बॉडीज़ हैं जो एजुकेशन में काम करती है, नीति आयोग हो गया, प्लानिंग कमीशन, नीति आयोग से क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, अब्रीविएशन पे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो सारे जितने भी अब्रीविएशन हैं उनको पढ़ लेना, फुल फॉर्म उनका पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें, ठीक है। और एक तो मतलब इसको भी मैं यही कहूँगी last but not least which is NEP 2020, ये भी आपके बेस्ट टॉपिक्स रहेंगे अगर आप चाहते हो कि हाँ आपके क्वेश्चंस और मतलब आपको 100 PERCENTILE मिल जाए अपने एग्जामिनेशन में, तो ये बहुत ज़रूरी है टॉपिक्स। उसके बाद बात कर लेते हैं हम आईसीटी की। अ, एट्थ, एक सेकेंड, हम्म, आईसीटी सबसे पहला तो आपको जो आईसीटी में पढ़ना है वो है मेमोरी हायरार्की, ठीक है, रैम, रोम, एसएसडी, अ, रजिस्टर, कैशे मेमोरी क्या है, बिल्कुल समझ जाओ, पढ़ लो। वो जो पिरामिड बना हुआ है ना वो सब एकदम बढ़िया से कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं आपके आईसीटी में यहाँ से, ठीक है। दूसरा मालवेयर, ठीक है। तीसरा फुल फॉर्म्स, चौथा basics of internet, everything. Basics of internet में तो सब कुछ आ जाएगा, जैसे आपका वेब 1.0, 2.0, 3.0, बहुत क्वेश्चंस आते हैं इससे। अ, अब कंप्यूटर जनरेशन से क्वेश्चन आना बंद हो गए हैं, अब एनटीए थोड़ा आगे बढ़ चुका है इस सब चीज़ों से और अब कंप्यूटर जनरेशन पे क्वेश्चंस नहीं आते हैं आईसीटी में। अब क्वेश्चन आएँगे आपका बसेस पे, एड्रेस बस, कंट्रोल बस, इस तरह से चीज़ें आएँगी। इंटरनेट से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं आपकी उससे आएगा, नेटवर्क से रिलेटेड जो भी चीज़ें आएगा आपका ईथरनेट, वाईफाई, एवरीथिंग। मतलब आपको कंप्यूटर के अगर बेसिक नॉलेज के बारे में पता है और अगर आपको फुल फॉर्म्स पता है, मालवेयर के बारे में पता है, मेमोरी के बारे में पता है, और, अ, आई, अ, आईसीटी में आपका नंबर कन्वर्जन भी आता है जो अभी नहीं देखने को मिला है, मतलब कि उतने क्वेश्चन अब वहाँ से भी नहीं आ रहे हैं। तो आप कह सकते हो वन ऑन वन की शायद जून में आ सकता है, 50-50% चांस है, शायद नहीं भी आ सकता। अगर दिसंबर में उतने नहीं आए हैं तो चांसेस हैं कि दिसंबर में आएगा, क्योंकि जब पिछली बारी हुआ था जून वाला पेपर 2022 वाला, तब आपसे नंबर कन्वर्जन आए थे, दिसंबर में उतने नहीं आए, तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं जून में आने के लिए। तो मैं नंबर सिस्टम भी यहाँ पर लिख लेती हूँ, ठीक है, क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलो उसके बाद बात करते हैं हम ninth unit people development and environment.
यहाँ से क्या पढ़ना है आपको? पहला टॉपिक पोल्यूशन, सारे एक्ट्स, नहीं पहला टॉपिक पोल्यूशन नहीं, रुक जाओ, let me correct myself. पहला topic S D G and M D G goals, कुछ आए ना आए ये तो ज़रूर आएगा। दूसरा टॉपिक पोल्यूशन और pollutants, environmental laws, Stockholm conference हो गया, अर्थ समिट हो गया, आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो गया, वियना कन्वेंशन, क्योटो प्रोटोकॉल। उसके बाद इसमें आपके Current Affairs भी आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में मैं वैसे भी ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि काफ़ी डाइवर्स है, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है। लेकिन हाँ, ये वाला फिक्स है एसडीजी और एमडीजी वाला, इसलिए मैंने इसको सबसे पहले लिख दिया है। उसके बाद बात करते हैं टेंथ यूनिट, मतलब ऑब्वियसली ये यूनिट जो है वो मैंने सिंक्रोनाइज नहीं की है, जो जैसे जैसे मुझे याद आता, आता गया वैसे वैसे बताइए। आता है आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इसमें तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप दस में से दस नंबर लेकर के आओगे। सामने सब कुछ लिखा हुआ है यार, कैसे गलत कर सकते हो इसको? इतने तो बच्चे नहीं हो आप लोग, NTA UGC NET aspirants हो, NTA UGC NET का पेपर दे रहे हो। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देख करके दस में से दस नहीं लेकर के आ सकते, ये तो फिक्स है, ये तो मैं मान ही रही हूँ कि कोई बच्चा कुछ भी नहीं आता होगा ना उसको, तो भी सौ में से दस तो ले ही आएगा सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के बेसिस पर। मतलब इतना तो मुझे गारंटी है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो गलत नहीं करोगे। हाँ, पैनिक मत करना बस इसके लिए, पढ़ना ढंग से आराम से, और ये मत सोचना कि मतलब, अ, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं मिल रहा, नहीं मिल रहा है, कहाँ है आंसर, नहीं, पैनिक नहीं करना, आराम से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ना है और क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ये मेरे कुछ टॉपिक्स थे जो मुझे लगता है कि अगर आप पढ़ लेते हैं अपने पेपर वन में, और पेपर टू ऑब्वियसली आप अगर आपका स्ट्रॉन्ग है, अगर आप तैयारी अच्छे से कर रहे हैं तो आप हंड्रेड PERCENTILE वाले स्कोर में आ सकते हैं। चलिए, thank you very much everybody. I hope कि आपको ये सेशन अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है then like this session, share it and also subscribe to the channel UGC NET Adda247. Bye bye everybody, take care.